सो हलो फ्रेंट्स विल्कम टू और चैनल पीसे अब नालेज तो फ्रेंट्स आज की सेक्शन में हम लोग कवर करेंगे पढ़ेंगे और सिखेंगे जी हाँ यूनिट नंबर एट का इस्टडी करेंगे आज की इस वीडियो में जिसका नाम है गत को अंगरेजी में करते हैं आज की सेक्शन में हम लोग कवर करेंगे पढ़ेंगे और सेखेंगे यहां स्याटी साइन्स में आज हम लोग स्टडी करने वाड़ एक गत ही क्या होता है तो सबसे पहले हाँ पर डिफनिशन पॉइंट जो भी भी होता उसका इस टडी करेंगे अभी फिलाल मैंने तुरांत पीडिया प्राउलोड किया इसका और सबसे पहले आपो डिफनिशन जो भी होता पूरा आपको है गति का motion का जो chapter है most important chapter है और देखिए सबसे पल इसमें आता बीराम और गति क्या होता है rest and motion क्या होता है तो आईए इसका definition पढ़ते हैं यदि किसी वस्त की इस्तिति किसी इस्तित वस्त के सापेज समय के साथ में बदलती रहती है उसे गत की आवस्ता में कही जाती है जैसे चलती ट्रेन जुबजली के पोलत और पट्रे किनारे इस्तित पढ़ते के सापेज अपने इस्तिति बदलती रहती है और समय के साथ इस्तित वस्त के सापेज इस्तिति नए बदलने पर उसे बिराम आवस्ता भी कही जाती है दूरी क्या होता है डिस्टेंस क्या होता है इसका डिफिनिशन होता है वस्त द्वारा किसी समयांतराल में ते हैं कि यह मार की संपुर लंबाई को दूरी काते हैं और इसको डी से लिखा जाता है और यह एक अधिसरास से होती है अधिसरास क्या होती है जिसमें तीसा नहीं हो करते हैं कि विस्थापन एक्स्वल में क्या होता है डिस्प्लेश्मेंट क्या होता है तो इसको डिफाइंड करेंगे कि वर्ष्थ की अंतिम इस्तित प्राणरम की स्थिति की बीच की दूरी को विस्थापन करते हैं विस्थापन एक सदिस राशी है और इसमें प्रड़ाम य तो यहां से कोई वस्त यहां से चलती है यहां पर आती है यहां से फिर इस पॉइंट पर आती है तो यह पूरी दूरी होती है लेकिन जब इसका विस्थापन निकलते हैं तो विस्थापन ऐसे सिधे निकलती है मतलब यहां से और यहां तक का जो डिस्टेंस होता हुई क्या ह क्या करते है विस्थापन करते हैं नेक्स्ट टाफिसे करते हैं जो कि मोस्ट इंपोटेंट टाफिक से तो इसका डिफनिशन है कि कुई वर्ष्थ 21 में जितने दूरी तेयं करती है उससे चाल करते हैं चाल एक अदिस राशी और उसका साई मातर मीटर परतिस सेकेंड होता है इसको मीटर परतिस सेकेंड को सौट में से यह अवलिक ऐस से लिखा जाता है तो यह होता है चाल होता है most important wake क्या होता है जो की अक्सर competitive पूछा जाता है आपकी class के एकजामे पूछा जाता है तो wake को करते हैं अंगरेजी में velocity क्या करते हैं velocity और इसका definition होता है कोई वस्ट 21 में किसे निश्ची दिशा में जितनी दूरी तैय करते है यानि जितनी भी स्थापित होती है उसे वस्ट का wake करते हैं और यह एक सदिस रासी है और इसका SI मातर मीटर परतिस सेकेंड होता है और वेग धनात्मक पर गडात्मक स्वासुने कुछ भी हो सकता है अच्छा बात करते हैं कि आवसा चाल क्या होता है अवरेज स्पीड क्या होता है तो आईए इसको समझेने की कोसिस करते हैं तो इसको डिफाइड करेंगे जब वस्त भीन भीन चालो से समान दूरी तैय करते हैं यदि कोई वस्त किसी दूरी को चाल से तैय करती है और इसके बाद उतने ही दूरी 0-2 चाल से तैय करती है मतलब 2 वेग से चाल करते है तो संपुड यात्राम उसकी आवसा चाल क्या होत करते हैं average speed करते हैं ठीक है और सेकेंड है कि तोरड किसे करते हैं असलेरेशन किसे करते हैं जो कि most important topics है इसको define करते हैं किसी वस्त के वेग परिवतन के दर उसका तोरड करते हैं तोरड को प्राया अंगरेजी की सेकेंड होता है इसको घमारें ब्रावर्तरा रहता है तो सिसे मंदन वघ्क रोड़िक तो ᑲ को चा Inhale गया कुछा जोता है तो आपन वे देगा रीडातमक the aurait मतलब जिद का मांद माइनस में है तुछी क्या काते आ है बात करते हैं कि इस मांद त्वरित गत के लिए गएसलीयो के स्वैरड जो होता है ओ यह होता है पाला गत क्या पाला equation होता है V equal to U plus A T दूसरा होता है S equal to U T plus half A T square दूसरा होता B square बराबर U square plus 2 A S और 14 होता है S T equal to U plus half A T minus 1 तो A होता है और आपको बताद यहीं जब equation under gravity के अंदर जब करती है गुरुत्व के अंतरगत जबगत करती है तो यह equation हो जाता है पहला equation हो जाता है S equal to U T plus half J T square थारड़ बराब U square बराब U square plus 2 G H हो जाता है अब यहां पर plus minus क्यों लगा जाता है यहां पर आप देखें कि plus minus क्यों लगा जाता है तो plus minus इसलिए लगा जाता है क्योंकि गुरुत्व के अंतरगत जब किसी वस्त को हम उपर फेकते हैं यहां पर से नीचे जब गिराते हैं तो plus मिली जाती है तो इसलिए आप यहां पर देखा जाता है कि किसी वस्त को उपर फेका जा रहा है या फिर उपर से नीचे गिरा जा रहा है तो यदि नीचे से उपर फेका जागा तो आप G command minus मिलेंगे और यदि उपर से नीचे फेका जागा तो G command plus लेंगे और आपको मालूम होगा कि G command कितना होता है small G command 9.8 होता है मीटर पर तिस सेकेंड और सम सम केस में यह विली आ जाता है कभी कभी केस में 10 विली ले जाता है निमिलों को solve करने के लिए तो यह दोमान होता है तो आपको जानना बहुत ही जरूरी होता है तो देखे फ्रेंट्स यहां पर है CRT पार्टी पुस्तक प्रेट संख्या 110 पर कुछ कोशन पुछे गए है जो की अच्छे कोशन है कोशन यह पूछा गया है क्या इसका बिस्थापन सुनने हो सकता है अगर हां तो अपने उत्तर को दाराट के द्वारा समझाए कोई एक वस्त है कोई एक वस्त है जो दूरी तेंग करता है तो अई पूछ रहा है क्या इसका वस्त का बिस्थापन सुनने हो सकता है तो इसका एंसर क्या हो सकता है कि विस्थापन सुने हो सकता है ठीक है तो एंसर दिखेंगे कि हाँ इसका विस्थापन सुने हो सकता है क्योंकि जो विस्थापन क्या होता है कि सिवस्थ का प्रारंबिक अंतिम तथा प्रारंबिक स्कितियों की बीच की दूरी होता है तो जब वस्ट वहीं से चला है और वहीं पर चला गया सेकेंड कोशन पुछा गया है की एक किसान 10 meetr की बोजा वाले एक वरगकार की सीमा पर 40 स्क्र लगाता है दो मिनट, 20 सेकेंड बाद किसान के विसथापन का प्रेडाम क्या होगा, तो एक कोई वर्गाकार खेत है, उसका परिमाप क्या होता, फोर घुरे बुजा होता है, आई इसको सॉल्व करते हैं, तो माल लेते हैं कि एक कोई किसान का खेत है जिसकी एक भुजा कमान दिया 10 मीटर तो इस सब भुजा कमान कितना होगा 10 क्योंकि वर की प्रपरटी क्या होती है उसके 4 भुजा अपस में बराबर होती है तो फिलाल मुने एक बुजा कमान पाइंड कर लिया तो चार्योस सेकंट में चले गये दूरी 40 मीटर होगा दो मिनाट 20 सेकंट मतलब कितना होगा तो मिनाट 20 दो दो मिनाट तोant 20 में कर लिया प्लस 20 भी आ तोम मतलब 140 सेकंट आगया टोटल अब चक्रों की संख्या क्या होगी कुल लगा समय बटे परिमाफ होता है जले 140 बटे 4 होगा 00 कट जाएगा फाइनल यहागा 3.5 अर्थात 140 सेकेंड में 3 सहीत 1 बटे 2 चक्कर लगाएगा और साथ साथ में यहाँ पर एभी हम कहेंगे कि वह बिंदू A से चलकर अंत में बिंदू C पर पहुंचेगा बिंदू A से चलकर कहाँ पहुंचेगा यहाँ चलकर C पहुंचेगा तो वहीं को lambda क्या नहींद करना है कैना कि कितना आइगा कितना होगा टेन रूट टू मीटर के होगा तिस तरीके साफ इस को सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं को सब्सक्राइब कि तरफ पुछा गया है कि विस्थापन के लिए निवन में से कौन सही है पाला यह सुन्य नहीं हो सकता है इसका प्रड़ाम वस्त के द्वारत तैहीं कहेगी दूरे से अधीक होत है तो दोनों बात क्या यहां पर आ सकते हैं ठीक है क्योंकि जो बिस्थापन होता है यह सुन्य भी हो सकता है और इसका परिड़े परिमाड है वह वस्त के द्वारत तैहीं कि दूरे से अधिक भी हो नहीं हो सकता है ठीक है वह उसके अधिक नहीं हो सकता है और बात करते पे तो चाल में लिखेंगे कि स्थापन में चाल करते हैं कि यह एक अदिस रास होती है जबकि क्या होती है तिसरा होता चाल सतर्धे धनात्मक होती है और गर्तिमान वस्त की चाल सूने नहीं हो सकती है वह क्या आउति है इसका मान ध्रात्मा की मरी डात्मा था सूने कुछ भी हो सकता है और कौशन 2 कर रहा है कि किस अवस्त में किसवस्त की ऑसत वेग का प्रिडाम उसके ऑसत चाल के बराबर होता है वो कौन सी condition है जिसमें उसका जो आउसद वे होता है उसके आउस्द चाल के बरावर होता है जब एक वस्द सिधी रेखा में एक हे डीलीषा में गतिकर रही हो तब उसी condition में स्रिफ होता है वरना ऐसा नहीं possible नहीं है थार्ड कुछा गया कि एक गाड़ी का आडियोमीटर क्या मापता है तो एक सिधी रिखा दिखाई देती है मतलब स्टेट लाइन दिखाई देती है कोसन नबर फाइफ है एक परियोग के दोरान अंतरिश्यान से एक सिगनल को परतिवी पर पहुंचने में 5 मिनट का समय लगता है तो परतिवी पर इस्टिती स्टेशन से उस अंतरिश्यान की दूरी क्या होगी आशा दिखेंगे सिगनल की चाल जो दिया है और परकास की चाल के बरावर दिया है और आपको मालम स Ini वरती है इसको रतिथी स्टेश्यान की उमद समय लोगी जो दूरी होगी चाल की बरावर होगी तो फाइली हिसका परतिवी पर इस स्टिती सिटेशन से हो तीन गुड़े 300 करेंगे कितना हो जागा तो तीन तरीका नो तो नव गुड़े 10 की काते यह हो जाएगा दस मीटर इसका क्या हो जाएगा एंसर हो जागा मतलब सिगनल को प्रिथ्व पर पहुंचने में इतना लगता है तो प्रिथ्वी से इस्तिती स्टेशन से अंतरे श्या तरह कि वह आप किस वस्त के बारे में कब कहेंगे आप किसी वस्त के बारे में कब कहेंगे कि वह एक समान तोराट से गतिमान है और और समान तोराट क्या होता है इसी के डिपनेशन यादियम पढ़ लेते हैं तो यहां पर बहुत हीजिली तरीके से कह सकते हैं कि कोई एक व definition होता है जब कोई वस्त एक सरह लेखा में चलती है और उसका वेख समान समयंतरालों में समान रुप से बढ़ता आत्मां करता है तो वस्त के तोरण को एक समान तोरण कहा जाता है और सेकेंडर की और समान तोरण क्या होता है नॉन यूनिफ फार्म एसलेरेशन क्या होती है त मंद समयंतरालों में आसमान रुप से बढ़ता है तो कहा जाता है किसा नॉन्म सिर्ड़ के साथ में गतिमान एक सब्सक्ति करती है तो इस तरीक आप प्रवियाब कर सकते हैं और कोशन नमर सेकेंड में निमेरकल पुछा गया जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि यह जो चेप्टर है निमेरकल टाइप में कॉशन है और इसको साल्व करने बहुत ही मजाता है जो कि एफ फिजिक्स का पार्ट होता है जो साइंस होता है इसका पार्ट है जो की काफी अच्छा है तो आए इसको साल्व करते हैं तो यहां आप दिया है कि प्राणबिक विग यू कामान असी किलो मेटर पर आवर प्रहले कोशन तो पढ़ लेते हैं एक बस की गथ पांच सेकंड में असी किलो मेटर पर आवर से घट का 60 किलो मेटर पर आवर हो जाती है तो उसका तोराड़ आपको फाइंड करना है तो तोराड इकोल टू होता है भी बाई डिल टी होता है तो डिल भी मतलब क्या होता था मितमल अंतर ब्यक माईनु प्रारम भीम समय तो प्रारम भीक ति अची किलोмоेटर पर आवर दिया इसको मीटर सकंड में कनवर्ट करेंगे तो किलोम nervous 1000 मेटर होता है एड घंटे में Insight have 20 मिनट कोथा और 6 मिनट एक घंटे में 60 मिनट होता है और एक मिनट में साथ सेकेंड होता तो फानली इसको भी सेकेंड में扫़ करेंगे तो फानली जाएगा 12.22 मीटर पर सेकेंड एंड अंतीम बेग जिया 60 क्पलाए पर आवर तो यहां पे अब इसका महरा रहते हैं 60 को किलो मेटर को मीटर में करोड़ करेंगे साथ कोड़े 1000 गंटे को सेकंड में कनवर्टरिंगे साथ कोड़े साथ तो फाइनली आजागा सोला दस मलों छहाँ चहें मीटर पर सेकेंड अब यहाँ रख जाते हैं पर सेकेंड यह की जो तोरण होता है कि इस बस का तोरह कितना माइनस 1.1 मीटर पर सेकेंड एसका क्या अंसर हो जगा तो आपको समझ में भी आया होगा और कोसन नंबर थी की बात करते हैं कोसन नंबर थी में कोसन टूट अप पहता है कि एक रेल गाड़ी स्टेशन चलना प्रायरम करती है और एक स्मान तोराड के साथ चलती वें 10 मिनटे में 40 km पर आवर की चाल प्रावत करती है जिसका तोराड ग्यात किदे अंसल दिखें प्र प्राइब को टू क्या होता है अंतिम एक माइनस प्रारंबिक विग अपान समय मान रखते हैं 100-90-0-600 फाइनली यह आएगा आपके पास में 100-0-600 सब्सक्राइब करें इसको भाग देंगे तो फाइनली आगा 0.01 मीटर पर सेकेंड इसक्राइब और इस कोशन का क्या होगा आपको समझ में आया होगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन की तरफ and page नमबर 118 पे कोशन पुछा गया है कि किसी वस्त के एक समान और समान गत के लिए समय दूरी ग्राफ की प्रक्रित क्या होगी और समान के लिए, ऐसे जाती है, ऐसे उपर मुर्ना चाले हो जाती है, ठीक है, आप यहाँ कर सकते हैं, नेक्स्ट कोसन पूछा गया, किसी वस्त की गति के भिष। में आप क्या कर सकेंगे, जिसका दूरी समय ग्राफ समय के अज के एक समयां तर सराल लेखा में, तो लिख सकते हैं वस्त बिरामा वस्ता में है क्योंकि समय बदलने पर भी वस्त की स्थिति वही रहती है क्योंकि यहां पर 1,2,3,4 लिया गया लेकिन देखर है एक कंडिशन वही है तो वस्त क्या होगी यहां पर स्थिर होगी and question number third पुछा गया है कि किसी वस्त के गठ के विसे में आप क्या कर सकते हैं जिसका चाल समय ग्राफ समय अच के समनातर एक सरल लेखा होती है तो एक वस्त एक समान चाल से गठ कर रहे है तो मतलब इसका तोरण क्या होता है सुने होता है तो ऐसे यहाँ पर आप इसको डिफाइंट कर सकते हैं and question number four पुछा गया है कि वेख समय ग्राफ के नीचे के छेतर से मापी गई राज क्या होती है तो answer लिखेंगे ता है कि गई दूरी विस्तापन को परड़ाम होता है और पेज नमबर एक सब्सक्राइब कोशन पुछा गया है कि कोई बस विरामा वस्ताष चलना प्राराम करती है तो दो मिनट तक 0.1 मीटर पर से कि एक समान तोरण से चलती है तो परिकलत कि यह प्राथ की गई चाल तक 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 दूर्यां को फाइंड करना है तो फर्स्ट आफ़ाल हमको मालूम है कि यू जो वस्त का प्राराम वेक 0 है तोरण कमान 0.1 मीटर पर सेकेंड स्कॉर है और टी कमान दिया है यहां पे दो मिनट दिया है तो मिनट को सेकेंड में कनवर्ट करेंगे तो 120 सेकेंड हो जाएगा और हमें फाइंड करना भी एस एड इसमें लगाते गत का पाला समीकरण जो की भी इकोल टू होता है यू प्लस एटी तो यहां पे यू कमान 0 यू प्लस एक कमान 0.1 एड टी कमान 120 से अभी फाइंड किये हैं तो फाइनली आ जागा 12 मीटर पर सेकेंड एंड सेकेंड में लगाते हैं अगति का त्रितिय समीकरण भी स्क्वाइर इकोल टू स्क्वाइर प्लस टू एस तो यहां से हम देखिए एस फाइंड कर लेंगे तो भी कमान तो अभी मालिम चले गया 12 है तो 12 का स्क्वाइर यू इसको इंटीजर में करोड करेंगे तो 720 मीटर आ जाएगा तो इसका मान हो जागा तो इस तरीके साफ इसको सालू कर सकते हैं आई होप आपको समझ में आया होगा इसका सालूशन और कोशन नमर सेकेंड की बात करते हैं जो कि मोश्ट इंपोर्टेंट कोशन है और इस पर कोशन पूट अप होता है कि कोई रेलगाडी 90 किलिमेटर पर आवर की चाल से गत कर रही है ब्रेक लगाने पर हुआ माइनस 0.5 मीटर पर सेकेंड के एक समान तोरा उत्पन करती है तो रेलगाडी बिरामा वस्ता में आने के पले कितनी दूरी तेंग करेगी ठीक है पतलब जब ब्रेक लगाया जाता है रेलगाडी में और उरुकने तक कितना डिस्टेंस तेंग कर सकती है जब किसमें दिया गह और रेल गाड़ी की चाल इतना है ब्रेक लगाने पीस角 तूरा उटपन करता है तो फालिए यह कमान दियादे किलो सेकंड में कर होड़ सेडिक हो क्या दिया क्योंकि जब रेलगारी रुकेगी तो उसका अंतिम्ब्य क्या हो जाएगी जीरो हो गया अंड फाइनली आप इमान रखते हैं तो जीरो माइनस पचीस का स्कॉयर क्योंकि अभी यू का मान कितना आया पचीस तो सबसे पले जो दिया रहता ना कीलो मेटर पर आवर स्कॉयर के मै чисघई स्किखार फलस जारए ऑस तो जब 4 as स्थार मांस रते स्था हो जाएगा तो i0.5 सहमें करना तो l माइनस मालने मोद पड़न टरव्णन घी और कोई भी संखेंगे उपर नीचे आगे किछे दायमा क्या था वन होEMA था तो फाइल फानली इस हमान आगा 625 मिटर आप यह watt 25 समझ रहे हो मतलब यह तरह दिए इतनी किलो मिटर पर मोसं कर रही है घत कर रहे है चल रही है तो यह उसमें ब्रेक लगाते हैं तो फाइली कितना दूर जाकर गारी रुख जाएगी 625 इस मीटर तक जाएगी फिर वो क्या आउजेगे रुक जाएगे तो इस तरह के साथ इस को सब्सक्राइब करेंगे और को सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें पुछा गया है एक ट्राली एक आनतल पर दो मीटर पर सेकंड इसक्वाइर के तोरट से नीचे जा रही है गति प्र प्लस हो जाएगा टू इंटू थी बतलब बी कमान हो जाएगा 6 मीटर पर सेकंड और को सब्सक्राइब करते हैं जो कि मुश्ट इंप्रेंट को सने एंड को सने सेंग डेट कि एक रेसिंग कार का एक समान तोरण 4 मीटर पर सेकंड स्कॉाइर है गति प्रारम करने के 10 सब्सक्राइब कितने दूरी तरह करेगी फाल एक अमान दिया चार मीटर पर सेकंड टी कमान दिया दस सेकंड और यह समय पूछ रहा यू कमान जीरो होगा क्यों कि अप्रारम भी क्या जीरो है तो फाली आप लगाते हैं गत का चौथा समिक्राड मतलब एस टीकोल टू होत तो टीक कमान जा पर रखेंगे तो ढगा हर तो फाली होजाएगा एह ए सकमान आजाएगा दो सो मीटर अथा कार के दूरा 10 सेकंड में इतता है कि गई दूरी कितने है दो सो मीटर है तो गत के देती समिक्राड लगा कर आप बहुत phone असानी तरीके से फांड कर सकते हैं और फ्रेंट्स में आपको एक चीज़ बता दो कि गत का जो चारों से मिक्रड होता है वो सिंपल वाला भी और गृत्व के अंतरकत भी आपको याद करना जरूरी होता है क्योंकि यह आप याद नहीं करते हो तो आपको साथ सवाल लगाने में बहुत ही दिकतों का सामना करना पड सकता है तो आए कोशन नंबर फिप्त का में सालोशन करते हैं कि किसी पत्थर को उर्धवारदर उपर की और फाइफ मीटर प्रत्र सेकेंड के वेग से फेका जाता है यदि गत के दवरान पत्थर का नीचे की और दिश्ट तोरट दस मीटर प्रत्र सेकेंड स्क्वार है तो तो finally U का मान दिया 5 मीटर पर सेकेंड बी का मान दिया 0 A का मान दिया है माइनस 10 मीटर पर सेकेंड इसको आया कि उपर की दिशा में A तुरट इड़ात्मक होता है मतलब S इकॉल टू कितना T इकॉल टू कितना तो finally A का मान हम जानते A में हमको find करना है क्या find करना इसमें हमको find करना है t क्या होगा समय क्या होगा कितना समय लगेगा तो फार्मूला होता है वी equal to u plus a t तो हमने लिख दिया formula v equal to u plus a t मतलब a हो जाएगा 5 plus minus a command 10 दिया है and t यहां पर रखेंगे तो minus 5 equal to minus 10 t minus से माइनस डिस्कनेक्ट होगा ती कमान होगा 5 by 10 मतलब 0.5 सेकंड हो गया और भी में हमको find लगाते हैं आपर गत्का तरिती समिक्राइब वी स्क्वार इकोल टू यू स्क्वार प्लस टू एस तो फानली भी कमान जीरो यू कमान 5 है and 2 a s क्योंकि यहां पर चांतराड किया ना यह तो 2 a s equal to 20 square minus u square तो फानली आस हम s कमान find करेंगे तो minus 25 equal to minus 20 into s the s equal to 25 बटे 20 तो 1.25 meter तो s कमान कितना हो गया 1.25 meter तो वही का रखी पत्तर के द्वारा प्राथ की गई उचाई equal to 1.25 meter तो था वहां पहुंचने में लगा समय 0.1 सेकेंड होगा तो इस तरीके साब इसको solve कर सकते हैं तो और भी बहुत सारे question पुछे गए हैं ऐसे ही जैसे पाठी पुस्तक में जो भी question पुछा गया अभी ओ तो बीच बीच में ब्यास 200 meter का एक चकर चार सेकेंड में लगाती है दो मिनट भी सेकेंड पर बाद वह कितनी दूरी तहें करेगा उसका विस्थापन क्या होगा तो फाइल नहीं आप लेकिंगे ब्रित्थी पर्थ का ब्यास 200 meter एक चकर में तैकी गई दूरी ब्रित्थी पत्की परीद और प 700 बंचसांट मेमे तो आतारी है कि फेलट लगाता है तो एक चाली सेकेंड में लगाया तो फानली में आप लिखेंगे 140 से कर्थ भ्रित ब्रित्थी पर पर का चकर ये बाटे चाली सफ़ास 50 एक रहीं क्रें चाली सब्स future 5 लगा और यह दो हजार मीटर कितना अगा दो हजार मीटर और इस तरीके साफ उसको साल्व कर सकते हैं और देखिए आपसा नंबर बी की बात करते हैं कर रहा कि माना की एथलीट बिंदू पी से दोड़ना प्राराम करता है असपश्टा 3.5 चकर के बाद उसकी इस्तिति क्यों होगी यह दो हजाए है तो यही इसका क्या हो जागा 200 मीटर होगा । इस तरीके साफ इसको शाल्व कर सकते हैं दो समने होगा यहां पर थोड़ा से मेंची है, 2000 होगा, कितना होगा? 2000 इस तरीके साफ इसको सालब कर सकते हैं कोशन नमबर फोर की बात करते हैं कोशन नमबर फोर में कोशन पूट अप होता है कि कोई मोटर बोल जील में विस्थापन से सरा रखी पत पर थीरी पॉइंट जीरो मीटर पर सेकेंड के नियास तोरण से टी इकोल डू आठ सेकेंड तक चलती है तो इस समय नत्राल में मोटर मोटर बोट कितनी दूरी तयां करेगी तो फालल इस स्कूशन का अंसर देते हैं यू कमान कितना जीरो एक कमान अठ सै meter per second square T come on 8 second as equal to a ut plus half a t square एफार्मूला होता है आपको मालुम होगा second formula होता है तो यहाँ command रखते हैं यह हो जागा u command 0 into t plus half into a command a 3 and t command दिया हुआ यहाँ पे 8 second तो a 8 का square हो जागा तो finally 88 यहाँ 64 तो half into 3 into 64 और आपट 90 meter अथा motor ball दो रहता है कि यह दूरी कितनी होगी 96 meter होगी इस तरीके सा आप इसको solve कर सकते हैं तो friends वीडियो हैं तो इस था वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो को like किजिए फर्स्ट है मैं तो प्लिजिए हमारी चैनल PCM knowledge की भी सब्सक्राइब कर लिजिए isolate टेस्ट वीडियो पाने के लिए तो next वीडियो में next office के साथ मैं आपसे मिलते हैं thanks for watching